राजस्थान के योगी मस्तनाथ मठ के मठाधीश और अलवर से सांसद महंत बालकनाथ योगी, इन दिनों राजस्थान की फिजाओं में यही नाम चहुं दिशाओं में गूंज रहा है। अब जो कि तिजारा सीट से प्रदेश के यही योगी विधायकी का चुनाव भी लड़ रहे हैं और ऐसे में महामंडलेश्वर स्वामी हरि चेतनानंद महाराज ने बालकनाथ योगी को देखते ही एक ऐसी भविष्यवाणी कर दी जिसमें भारत का भविष्य छिपा है। मौका था ब्रह्मलीन महंत चांदनाथ योगी महाराज के समाधि मंदिर में मूर्ति प्राण प्रतिष्ठा का। इस कार्यक्रम में यूपी के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ से लेकर योग गुरु बाबा रामदेव, संघ प्रमुख मोहन भागवत और देश भर के कई महामंडलेश्वर शामिल हुए। और इसी मस्तनाथ मठ मेले से महामंडलेश्वर स्वामी हरि चेतनानंद महाराज ने नाथ संप्रदाय की गौरव गाथा का बखान किया, दानी और वरदानी के बीच का खास कनेक्शन भी समझाया और इसी के साथ मठाधीश महंत बालकनाथ योगी को लेकर कुछ ऐसा कहा जिसके बाद से राजस्थान के इस योगी में भविष्य का भारत देखा जा रहा है। दुनिया के सामने भारत की अखंडता को लेकर हिंदू राष्ट्र और नाथ संप्रदाय की जो तस्वीर इन्होंने दिखाई, उसमें महंत बालकनाथ योगी की कितनी बड़ी भूमिका रहेगी, सुनिए।
भारत माता की, ऐसे नहीं दोनों हाथ उठा के भारत माता की, वंदे वंदे वंदे। योऽन्तः प्रविश्य मम वाचमिमां प्रसुप्तां संजीवयत्यखिल शक्तिधरस्वधाम्ना अन्यास्य हस्तचरण श्रवणत्वगादीन प्राणान् नमो भगवते पुरुषाय तुभ्यम। आज स्थल बोहर में नाथ संप्रदाय के जिन्होंने वैदिक सनातन संस्कृति के संवर्धन और संरक्षण के लिए इस देश को अनेक योगी दिए, मैं सर्वप्रथम गुरु गोरक्षनाथ जी महाराज को प्रणाम करता हूं। आज बोहर स्थल में बाबा मस्तनाथ जी के समाधि मंदिर का लोकार्पण और वो लोकार्पण मैंने कई बार कहा है, मैंने ऋषिकेश में भी गंगा के किनारे कहा था, वो लोकार्पण आज हमारे वैदिक सनातन हिंदू धर्म की जो रीढ़ है, जो मेरुदंड है, माननीय मोहन भागवत जी सरसंघ चालक और हमारे उत्तर प्रदेश के यशस्वी मुख्यमंत्री, जिन्होंने उस प्रदेश को उत्तम प्रदेश बना दिया, जंगलों में भी महामंगल रचा देते हैं ये, गर्भ में जल राशि का बेड़ा चला देते हैं ये, और सैकड़ों मरुभूमि में नदियां बहा देते हैं, ऐसे योगी आदित्यनाथ जी। और जिन्होंने, मैं निवेदन करना चाहता हूं, मैंने श्रीमद् भागवत में कई बार कहा था, राजा निमि के यहाँ नौ योगी आए, कभी हरि अंतरिक्ष प्रबुद्ध पिप्पलायनो आव्यहोत्रोर्थ दुमिलश्च चमस परभाजनो। लेकिन आज जहां भी नजर जा रही है, मुझे ऐसा लगता है राजा निमि के यज्ञ में नौ योगी आए थे और बालकनाथ जी के यहाँ तो आज सौ योगी विराजमान है। जहां भी देखो वहीं योग नजर आ रहा है। और जिन्होंने इस योग को पूरे विश्व में पहुंचाया, घर घर योग को पहुंचाया, जिन्होंने योग को एक जन आंदोलन बनाया, ऐसे पूज्य बाबा रामदेव जी महाराज भी हमारे बीच में हैं। मैं बालकनाथ जी महाराज को बहुत साधुवाद देता हूं, क्योंकि हमारे यहाँ कहा है कि नानक नन्हे होइए, हमेशा बालक बन के रहना। बौद्ध दर्शन का भी सूत्र है, बालवत जो हो गया ज्ञानी उसी को कहा है। बड़े बड़ाई ना करें, बड़े न बोले बोल, रहीमन हीरा कब कहे, लाख टका मेरो मोल। बहुत साधुवाद है आप बालकनाथ जी, आपको आज आपकी पूरी गुरु परंपरा, आचार्य परंपरा मुस्कुरा रही है कि आप आज इस नाथ परंपरा में बालकनाथ जी महाराज ने आज समाधि मंदिर का लोकार्पण करके हरियाणा को नहीं पूरे राष्ट्र को एक दिशा दी है कि समाधि मंदिर जागृत समाधि मंदिर होते हैं। मैं आपको निवेदन करना चाहता हूं, समाधि स्थल में और समाधि मंदिर में अंतर होता है। समाधि स्थल भारत की राजधानी दिल्ली में है और समाधि मंदिर देखना हो, यहाँ जो मांगोगे जो चाहोगे, मैं आपसे कहना चाहता हूं, ये वो स्थान है बाबा मस्तनाथ जी का मंदिर सन सत्तावन में जिन्होंने आयुर्वेद को ध्यान से सुनना, यहाँ एक आयुर्वेद उन्नीस सौ सत्तावन में जिन्होंने आयुर्वेद कॉलेज बना दिया था और एक विश्वविद्यालय दिया, अनेकों शिक्षा के केंद्र दिए। आज आवश्यकता है, राष्ट्र प्रगति के पथ पर है और राष्ट्र को आज इन दो चीजों पर काम करने की आ, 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 आदत बननी चाहिए। ये ये हमारा स्वभाव होना चाहिए। मैं एक निवेदन करूं भाई, पाँच चार सेकंड ज्यादा हो जाएं, आप कोई संत लोग नाराज नहीं होना। आज तो एक से एक महाराज बैठे हैं, महाराज कभी नाराज नहीं होते और जो नाराज होते हैं वो महाराज नहीं होते हैं।
आज एक से एक एक से एक संत यहाँ बैठे हुए हैं। मैं आपको कहना चाहता हूँ, एक योगी ने ध्यान से सुनना, मैं बहुत साधुवाद देता हूँ। मैंने उत्तर प्रदेश को बहुत नजदीक से देखा है, जहाँ भय था, जहाँ भूख थी, ध्यान से सुनना, माँ अपने बच्चे को आज आज मैं कह सकता हूँ, आज मैं कह सकता हूँ इस मंच में दानी तो नीचे बैठे हुए हैं, लेकिन दो वरदानी इस मंच में बैठे हुए हैं। मेरे को ऐसा लगता है ये ईश्वरी वरदान के रूप में और वैदिक सनातन हिंदू धर्म का कार्य करने के लिए मोहन भागवत जी और योगी आदित्यनाथ जी आए हैं। और महाराज बालकनाथ जी, एक निवेदन मैं आपसे करना चाहता हूं। अक्सर हम कथाओं में कहते थे कि जो कुंभ का मेला लगता है वो हरिद्वार में होता है, कुंभ का मेला उज्जैन में अवंतिकापुरी में होता है, प्रयाग में होता है, नासिक में होता है, लेकिन मेरे को मालूम नहीं था कि जहां एक साधु ने बैठ करके योग किया, तप किया, साधना की और उसको समाज को समर्पित कर दिया, आज यहाँ कुंभ का जैसा वातावरण बना हुआ है। कुंभ मेले में आप साधु संतों का दर्शन करते हैं, आज यहाँ पूरा सरदर्शन इकट्ठा है। मैं कहना चाहता हूं आज यही आवश्यकता है। आज हमको सबको जोड़ करके, सबको साथ लेकर के, सभी संप्रदाय, हमारे इष्ट, हमारी पूजा, हमारी साधना की पद्धतियां अलग हो सकती हैं, लेकिन मैं कहना चाहता हूं, कबीरा कुआं एक है, पनिहारी अनेक, बर्तन सबके न्यारे हैं पर पानी सब में एक। अरे जरा ताली जोर से बजा दो, हम कोई फीस थोड़े ही ले रहे हैं, आवाज आनी चाहिए। और मैं आपको कहना चाहता हूं, एक बार माननीय मोहन भागवत जी ने कहा था, हम अखंड भारत का की ओर बढ़ रहे हैं, हमारी सोच में, हमारे सपने में, हमारे संकल्प में अखंड भारत है। और आप देखना एक दिन वह आएगा, आज करोड़ों हिंदुओं की जो धड़कन है, आपको कई लोग कहते थे अयोध्या में राम मंदिर बनेगा, लेकिन राम मंदिर भी बना। अब तो हम ये भी कह रहे हैं कि राम लला हम आएंगे और उद्घाटन की तारीख भी बताएंगे। मैं बहुत साधुवाद बालकनाथ जी को देना चाहता हूं, क्योंकि नाथ संप्रदाय से मेरा भी बहुत गहरा रिश्ता रहा। मैं एक दो सेकंड में अपनी बात कह दूं, कई संप्रदाय ऐसे हैं माननीय भागवत जी, योगी आदित्यनाथ जी, बाबा रामदेव जी, जिन संप्रदायों में अरदास होती है, अरदास की जाती है और उस अरदास में नौ नाथों का और चौरासी सिद्धों का वर्णन होता है। ऐसा अद्भुत संप्रदाय ये नाथ संप्रदाय।
नाथ संप्रदाय ने जोड़ा और इस संप्रदाय में पूज्य बाबा रामदेव जी महाराज एक से एक योगी हुए। इस नाथ संप्रदाय में ऐसे योगी हुए हैं जो परकाया प्रवेश जानते थे। आप कभी पीर रतननाथ जी को पढ़ना, आप बाबा मस्तनाथ जी को पढ़ना, नाथ संप्रदाय के संतों का एक भोज था और भोजन में, क्योंकि ये बहुत महत्वपूर्ण बात है, कह देता हूं, पत्तल लगाई गई थी लेकिन एक पत्तल ज्यादा लग गई। जब गिनती की गई तो साधु नहीं था, तो सबने कहा हम भोजन नहीं करेंगे। तब नाथ संप्रदाय का एक योगी बोला था, आप भोजन करो, मैं अभी एक साधु को बिठाता हूं। बोले कहां से लाओगे? वो योगी था, उसने परकाया प्रवेश से एक साधु को बिठा दिया। वो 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 मैं आपको कहना चाह रहा हूं, ये सिद्धों की समाधि है और इस समाधि का दर्शन करना, जो मांगोगे वो मिलेगा। संतों के पास से तो मिलता ही है। हम लोग कोई आता है, हम तो भैया गले में माला पहनने वाले लोग हैं, लेकिन माल आपके पास है। अब इस राष्ट्र में मंगल तब हो सकता है जब मेरी माला तेरा माल और दोनों मिलके करें कमाल, तब मंगल होगा। आपने शिक्षा के साथ साथ चिकित्सा के क्षेत्र में आज मैं आपको निवेदन करना चाहता हूं, आपने जहां एजुकेशन एंड हेल्थ के क्षेत्र में बहुत बड़ा काम किया है, कॉलेज दिए, विश्वविद्यालय दिए और आसपास के लोगों को आपने चिकित्सा की सुविधा दी। आज मेरे को ऐसा लगता है पूज्य बालकनाथ जी की महान परंपरा में आज बाबा चांदनाथ जी महाराज, आज श्रेयनाथ जी महाराज, आज मस्तनाथ जी महाराज और आज तो गुरु गोरखनाथ जी भी मुस्कुरा रहे होंगे। भारत माता की वंदे वंदे। आज इस समारोह में सार नजर आता है, मिटती हुई मानवता का आधार नजर आता है। होली दिवाली दशहरा तो प्यारे आकर चले जाते हैं, आज तो मस्तनाथ दरबार में त्योहार नजर आता है, त्योहार नजर आता है।